मिठाइयों का सम्मेलन।
मिठाइयों का सम्मेलन।
छगन लाल हलवाई दुकान बंद करके अपने घर चले गए। मौका मिलते ही बंद दुकान के भीतर मिठाइयों ने एक सम्मेलन का आयोजन किया। अध्यक्ष लड्डू दादा के साथ इमरती देवी और हलवा राम को बिठाया गया। श्रोताओं में पेड़ा, बर्फी बहन, रसगुल्ला, जलेबी देवी, रबड़ी रानी, गुलाब जामुन, मैसूर पाक, रसमलाई, सोन पापड़ी, बालूशाही, कलाकंद भाई, गुझिया और काजू कतली और शक्करपारा आदि लोग बैठे थे। कलाकंद भाई ने कहा, आजकल डॉक्टरों द्वारा कुछ लोगों को हमारा सेवन करने से रोका जा रहा है। सोन पापड़ी, क्या आप जानते हैं, सोन पापड़ी बोली, क्या आप जानते हैं कि डॉक्टर लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं? बर्फ़ी बहन कल बोली कि कलाकंद भाई क्या बताएंगे? जलेबी देवी जलेबी देवी ने कहा कि बर्फ़ी बहन तुम ही बता दो ना। बर्फ़ी बहन बोली, आप इस तरह मेरा मजाक मत उड़ाइए। मैसूर पाक बोला, बर्फ़ी बहन और जलेबी देवी आप दोनों यह न भूलें। क्या न भूलें? मीठा अपना स्वाद है, मीठे मीठे बोल, बस मिठास फैलाइए मन दरवाजे खोल। रसगुल्ला बोला, आप यह नहीं जानते कि हमारी अति मिठास ही हमारी उपेक्षा का कारण है। गुलाब जामुन ने कहा, रसगुल्ला भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं, पर जीभ चटोरी ना सुने मांगे मीठा मोर। मीठा मीठा खाए के लोग न होवे बोर। गुजिया ने कहा, कुछ लोगों के शरीर में शक्कर का अनुपात बढ़ रहा है। रबड़ी रानी बोली, अब सभी ने सुना होगा कि जहाँ अति होती है वहाँ क्षति होती है। हमारा सेवन करते समय लोग अति कर देते हैं, बाद में भुगतते हैं। चलो बोलोगे।
लड्डू दादा पहले ढूंढ ले।
लड्डू दादा, इसके लिए हमें
इसके लिए हमें अपने में शक्कर की मात्रा
अपने में शक्कर की मात्रा कम करनी चाहिए।
कम करनी चाहिए।
गुलाब जामुन बोला,
गुलाब जामुन बोला,
फिर हमें मिठाई कौन कहेगा?
फिर हमें मिठाई कौन कहेगा?
लड्डू दादा ने कहा,
लड्डू दादा ने कहा, ध्यान रखो,
ध्यान रखो, शक्कर कम होने से ही
शक्कर कम होने से ही हम लोगों के मन में मिठास बढ़ा सकते हैं।
हम लोगों के मन में मिठास बढ़ा सकते हैं। हलवा राम बोले, हमारी उपयोगिता पर हमें चिंतित होने की आवश्यकता नहीं।
हलवा राम बोले, हमारी उपयोगिता पर हमें चिंतित होने की आवश्यकता नहीं।
पेड़ा बोले, शुभ कार्यों में मिठाई बांटने की प्रथा को कौन बंद कर सकता है?
पेड़ा बोले, शुभ कार्यों में मिठाई बांटने की प्रथा को कौन बंद कर सकता है?
लड्डू दादा ने कहा,
लड्डू दादा ने कहा, लोगों को भी चाहिए कि वह अपनी जीभ पर थोड़ा सा काबू रखें,
लोगों को भी चाहिए कि वे अपनी जीभ पर थोड़ा काबू रखें, हमारा सेवन करें
हमारा सेवन करें
पर अति न करें,
पर अति ना करें,
शारीरिक श्रम करते रहें।
शारीरिक श्रम करते रहें।
इस निर्णय के साथ
इस निर्णय के साथ सभी को धन्यवाद करते हुए अध्यक्ष लड्डू दादा ने सम्मेलन समाप्ति की घोषणा की।
सभी को धन्यवाद देते हुए अध्यक्ष लड्डू दादा ने सम्मेलन समाप्ति की घोषणा की। तो आपको यह पाठ कैसा लगा? मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में कुछ ऐसे ही नए लेसन, पोएम या कहानियों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।